डाइमंड से उसको बनाया गिया है पूरी गुजराती लुक में है आप हेलो गाइस वेलकम तो मैं न्यू व्लॉक ऑन दिस मैं चैनल इंडियन एक्स वैजएट तो गाइस आज का सीन कुछ ऐसा है कि आज हम गए थे एक छोटी सी नाटक की प्रस्तुती थी तो हम लोग उससे को देखने के लिए वहाँ पर गए हुए थे जिसका नाटक का नाम था के देवता और इस नाटक तो फिलहाल हम लोग को कुछ खास अच्छा लगा ने तो हम लोग बात यह है कि यहीं पर लगी हुई थी गुजरात के सिल्फ मेला जितने भी लोग आये हुए थे वह सारे गुजरात के लोग थे अभी मैं हूँ भवानी सेल्स में और यहां पर उस दुकाने लगी हुए है यह सम्तब्स आ olması में पुरा जाहरो यहां पुरा जान में यहां पे यहां पूरा जाया में अपने आज्टिंग सेल्ट वाली साहां और यहां पर नाच पूरता वराकृत्स अपने आर्ट वालों के लिए यह पूरा गुजरात के लोग हैं यह पूरा बुद्धा बना हुआ है और यह नियूरल अठ है वो बारबल पाउडर से बनाया गया है तो इसमें हर एक शीज हैंडवर्क है पूरा यह पूरा स्ट्रॉल हैंडवर्क है मेरी वाइफ बनाती है श्कृुहा यह रामदरबार है जो HDF पर कार्विंग किया होगा है, ये स्रीनाजी बगवान है, जो MDF, sorry, canvas पर है, और ये 22.5 करेट के लड़ू गोपाल जी आप देख सकते हो, बड़ा बड़ा और चोटे से चोटा बड़ा जो भी चीज बना है, वो सब मेरी वाइफ ने by hand बनाया है, और घर पे ही बना है, और एक चीज दूसरी बार रिपीट नहीं होती है, इसमें डीटेलिंग पर देखोगे ना, तो ये प्रा आपको वो रियल फोटो है, मालब रियल पिर्वधिबाला जी का जो संगार है वो संगार आपको दिखेगा, इसके फूलो का हार जो बनाया गया है, वो देखिए, इ अगर आप देखेंगे तो, इसके कॉस्ट आपस्ट आपने 39,000 रखा है, वो जो 39,000 रखा है, वो अब समझ लो साड़े तीन महीने का सिर्फ लेबर कॉस्ट काउंट कर लो, माटरियल का चीज तो अलग है, पुरा फ्रेमिंग भी, फ्रेमिंग आप ही करवाते हैं या अलग और यह पूरा यह प्योपी और उसमें कार्विंग हो रहे है, और उसमें गोल फॉइल लगा है, यह अब एक लिगा है, फ्रस कम ही आएगा, लाइट कम पड़ेगा, लेकिन देख सकते हैं डायमंड किस तरह से भी चमक रहे हैं, अभी लाइट बन किये हैं, लेकिन लाइट करेंगे तो उसमें कुछ अलेगी फिल आएगा, तो आप डीटेल लेखे, वास है, अभी मैं आया हूँ है, और यहां पर गुजरात का इस्टॉल लगा हूँ है, यह पुरी कटपुतली है, जिसको आप घर में सजाने के लिए यूज कर सकते हैं, पुरी गुजराती लुक म मैं हुआ है। मैं हुआ है सब्सक्राइब जितने भी भाई वो लोग आ सकते हैं यहां पर और यह संदूक और यह खीली कप्ड़े टांगने होना सब्सक्राइब गुजरात के जिसको भी चन्या चूली लेनी हुए यहां असुप्ता है इसके डिजाइनिंग देखे कितनी मारिकी से बनाया गया इसको क्या उसके इसके टूरे परसे है गुजरात का मैं कि पलाइब गुजरात आ यान कानशी श्म्राट के संब нिली फ्रेंद ऑन जो श्राएजन आया जो जो एक टाहिए अ ये पुल सकशना था कि सोड़कर टाइंड आ्या है पर ट्रूर्ट मित्स अजन टाहिए इसके गोशन स क्या आप आपिस आपर अ कि ने गारा कारशत को हुआ है अछिम कर दो जो सब्सक्ति कर दो बढने नेल पैंटिंग जिसमें की एक कागस को घिस करके बनाया गया है, इसमें एक चादर रहती है, जिसमें की पुरा कलर लगा हुआता है, और इसमें कागस को घिसा जाता है, और जो भी घिसा जाता है, उसमें पहले डिजाइनिंग को पुरा ट्रेस किया जाता है, ट्रेस करने के बाद उसको इसक कपड़े में घिस दिया जाता है और उसके बाद ये डिजाइन कुछ ऐसे निकल कि आती है ये अभी बनाए गया है इसको घिसके एक डेमर दिखाते हैं आपको ये नाकुन से बनाए जाती है प्रेंटिंग है इसको इससे में घ्रसा जाएगा है तो आसान बस हाथ का खेल है है ये है ये लिए लिए ग्रेओ करने का चाहे हैं जो कि बनाए जो घ्रसा नेटा हैने तुक्त को आंता है जो कि अ विए हिए विद्ग कर दोंकर अपयिता है उपक्तिंगर नहीं ऊचर्थान कि अबरेंच उआए जुए प्रमेश फुलिया कि इसको एक प्रिश भीज ऑब सारे लोग जो है ना गुजरात से आये हुए हैं और यहाप मेरे पीछ नियुक्त तो गैस यह प्तूरा गुजरात का चन्या चोली है और बहुत ही इसको आप लोग जानते हैं कि डांडिया के दिन इसको पहना जाता है और डांडिया खेला जाता है इनको पहन के तो बहुत बचाब से चूरिया है इसके सुर्वाद बहुत है के सब्सक्राइब है गर conducting आष्य हो कर दिपना दो집ाता है you move slow and I move fast and that's past only I can make a change slowly take a step today I will never be the same cause that's what it takes आप लुक को एंसी एक्सेजिंग फुराने किताबें चाहिए हो तो आप लोग यहां से खरीच सकते हैं यह है इलावाद म्यूजियम की बुक जिसको की राज भॉन ने पब्लिस किया है प्री इस्टोरिक इंडिया पेंटिंग डॉक्टर जगदी स्कुपता की पेंटिंग है और यह है राजा लाइबरेरी और राज भावन लगनौ खजुराहो कि अगर बुक चाहिए हो तो यहां साब ले सकते हैं गंगा सागर तिवारी की इलावाद जिले की एतिहासिक इमारत यह है बिहार के पारंपरिक नागहाँ